ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो इससे पहले हम लोगों ने देखा कि Jenkins को किस तरीके से इंस्टॉल करना है डॉकर पे, कंटेनर पे या फिर एक स्टैंड अलोन मशीन पे। तो ये मेरा Jenkins यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। सारी इंस्ट्रक्शंस मैं इससे पहले वाली वीडियो में दे दे चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो अब तक नहीं देखी है तो आप उसको देख सकते हो और आपको पता लग जाएगा Jenkins को हम कैसे करके इंस्टॉल करते हैं। इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि ये जो Jenkins का जो कंसोल है उसके साथ हमें कैसे काम करना है। तो यहाँ पर मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि ये Jenkins का कंसोल कैसे है, कौन-कौन से ये जो आइटम्स हैं इनका क्या मतलब होता है। तो ये सारा एक्सप्लेनेशन मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूँ। तो ये जो है Jenkins का होम पेज है, प्लस यहाँ पर एक सर्च बार है जहाँ से मैं सर्च वगैरह कर सकता हूँ अपनी जॉब। उसके बाद जिस यूज़र से मैं लॉग्ड इन हूँ उसका ये नाम दिखा रहा है। आ, मुझे अगर इसका पासवर्ड रीसेट करना है तो मैं कॉन्फ़िगर में जाकर मैं इसका पासवर्ड रीसेट वगैरह कर सकता हूँ यहाँ पर क्रेडेंशियल्स में, सॉरी ओके। यहाँ से मैं एक जॉब क्रिएट कर सकता हूँ और यहाँ भी मेरे पास एक ऑप्शन है जॉब क्रिएट करने का। तो जैसे मैं यहाँ पर न्यू आइटम में जाता हूँ उसके पास मुझे तीन या चार ऑप्शन आएंगे, जैसे एक फ्री स्टाइल प्रोजेक्ट बनाने का या फिर एक पाइपलाइन प्रोजेक्ट बनाने का, Maven प्रोजेक्ट बनाने का। तो वो सारे ऑप्शंस मेरे, मेरे पास आएंगे। तो उनमें से मैं चूज़ कर सकता हूँ मुझे कौन से वाले ऑप्शन के साथ अपनी जॉब को क्रिएट करना है। तो जैसे यहाँ पर मैं जॉब का नाम दूंगा, जैसे मैं यहाँ पर जॉब का नाम दे देता हूँ जॉब वन, उसके बाद मैं फ्री स्टाइल प्रोजेक्ट ले सकता हूँ, यहाँ पर ओके कर सकता हूँ। अब यहाँ पर कुछ मुझे बेसिक इन्फॉर्मेशन वगैरह देनी होंगी। ये सारे जो हैं कोई मैंडेटरी टास्क नहीं है, अगर आपको देना है तो आप ये सारी चीज़ें दे सकते हो, नहीं तो जैसे कि यहाँ पर जर्नल में आप बता सकते हो क्या डिस्क्रिप्शन है। उसके बाद आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, इनको हम स्टेप बाय स्टेप लर्न करेंगे हर एक वीडियो में। उसके बाद सोर्स कोड मैनेजमेंट, अगर मान लो मेरा किसी आ, मतलब गिट वर्जन कंट्रोल पे मेरा कोड पड़ा और वहाँ से मुझे उसको ट्रिगर करवाना है तो मैं वो भी करवा सकता हूँ। बिल्ड ट्रिगर के अंदर हम लोग अपनी बिल्ड को कैसे करके ट्रिगर करवाते हैं, बिल्ड इन्वायरमेंट किस इन्वायरमेंट में मुझे उसको ट्रिगर करवाना है, बिल्ड के अंदर मैं इंस्ट्रक्शन दूंगा मेरी जॉब कैसे ट्रिगर होगी, और पोस्ट बिल्ड एक्शन मेरी जॉब एक बार ही ट्रिगर हो चुकी है तो उसके बाद मैं क्या क्या एक्शन ले सकता हूँ। तो जैसे यहाँ पर मैं एक बिल्ड एक्शन ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं एग्जीक्यूट शेल करता हूँ। एग्जीक्यूट शेल मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये जो है मैंने लिनक्स मशीन पे इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर कोई भी कमांड लिखकर देख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर होस्ट नेम लिख दिया, अप्लाई एंड सेव, और ये मेरी मशीन है जिसके ऊपर मैंने Jenkins को इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर मैं होस्ट नेम लिख देता हूँ एक बारी, तो ये मुझे होस्ट नेम दिखा रहा है यहाँ पर। ओके, चलो वेरीफाई कर लेते हैं क्या सेम होस्ट नेम ये हमें यहाँ से भी दिखा रहा है। तो मुझे अगर अपनी जॉब को स्टार्ट करना है तो मैं कैसे कर सकता हूँ, बिल्ड नाउ पे क्लिक करके। तो यहाँ पर जो मेरी जॉब होगी वो रनिंग में आ जाएगी। तो यहाँ पर एक ग्रीन सिग्नल मुझे दिख रहा है और यहाँ पर मुझे ये बता रहा है कि मेरी जो जॉब है वो सक्सेसफुल है। तो कंसोल आउटपुट में देख सकता हूँ जो होस्ट नेम है वो बिल्कुल एग्जैक्टली यही दिखा रहा है। अब यहाँ पर मैं एक और चीज़ दिखाता हूँ आपको, जैसे कि आ, मैं अगर अपनी लिनक्स मशीन पे जाता हूँ, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ who am आई, ये जैसे मुझे दिख ही रहा है कि मैं अभी जो है ई सी टू यूज़र से लॉगिन हूँ, तो यहाँ पर ये ई सी टू यूज़र दिखा रहा है मुझे। तो सेम चीज़ मैं अपनी जॉब में कॉन्फ़िगर में जा रहा हूँ, मतलब कि मुझे कुछ एडिट करना है अपनी जॉब में, तो एडिट करने के लिए मैं कॉन्फ़िगर में आया और यहाँ पर मैं एक कमांड लिख देता हूँ who am I, apply save. अब यहाँ पर मैं इस जॉब को बिल्ड नाउ पे क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर ये जो मेरी सेकंड जॉब है ये भी मेरी सक्सेसफुल हो चुकी है। तो ये ग्रीन कलर पे आ रही है मेरी जॉब का आइकन, तो इसका मतलब ये सक्सेसफुल है। ओके, अब मैं यहाँ पर देखूँ who am आई, तो ये Jenkins दिखा रहा है। तो जितनी भी जॉब्स वगैरह चलती हैं Jenkins Console से, जितनी भी Jenkins से चला रहा हूँ, वो सारी Jenkins यूज़र से चलेंगी। तो बाय डिफ़ॉल्ट एक यूज़र क्रिएट भी हो जाता है। अगर आप कैट ई टी सी पासवर्ड में देखो तो यहाँ पर एक Jenkins यूज़र क्रिएट भी हो चुका है, बट इसका बिन फॉल्स है, तो that means ये यूज़र अभी लॉगिन नहीं कर सकता, बट ये यूज़र क्रिएट हो चुका है जब मैंने अपना ये इंस्टॉलेशन किया था Jenkins का। और उसके बाद जो भी मैं यहाँ पर जॉब चला रहा हूँ वो किससे चल रही है, Jenkins से। और ये कहाँ चल रही है ये भी देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे ये ऊपर वर्क स्पेस की लोकेशन आ रही है, बट मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ। जैसे लेट सपोज मैं कॉन्फ़िगर में गया यहाँ पर और यहाँ पर मैं लिखता हूँ P W D, okay, that is present working directory. अगर यही चीज़ मैं अपनी लिनक्स मशीन पे जाके लिखता हूँ पी डब्ल्यू डी, तो ये मुझे दिखा रहा है कि मैं अभी इस लोकेशन पे हूँ। देख लेते हैं जितनी भी मेरी जॉब्स वगैरह चल रही हैं वो किस लोकेशन से चल रही हैं इस समय। तो अगर मैं थर्ड पे आया, थर्ड जॉब के मैं कंसोल आउटपुट पे गया, तो यहाँ पर वो मुझे आउटपुट पे दिखाएगा। तो ये जो मेरी जॉब है ये वार लिब Jenkins के अंदर वर्क स्पेस जॉब नेम जो मैंने जॉब बनाई थी जॉब वन के नाम से, वहाँ से चल रही हैं। तो अब हम इस लोकेशन पे आ जाते हैं, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर देता हूँ और C D var lib Jenkins, okay, enter करते हैं। यहाँ पर एल एस करता हूँ, L S minus L H. अगर हम देखें यहाँ पर पूरा जो ऑनर एंड ग्रुप की परमिशंस जो हैं वो Jenkins के पास ही हैं। तो that means यहाँ पर ई सी टू यूज़र जिससे मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ उसके पास कोई एक्सेस नहीं है। वो हाँ यहाँ पर अंदर कंसोल के जा पा रहा है क्योंकि रीड एक्सेस है, ओके, वो यहाँ पर देख पा रहा है। बट जितनी भी जॉब्स वगैरह चल रही हैं वो यहाँ से चल रही हैं वार लिब Jenkins. उसके बाद वर्क स्पेस, तो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ work space C D L S, और यहाँ से मेरी जॉब्स वगैरह चल रही है। और अगर मैं इस जॉब के अंदर जाऊँगा, जॉब वन के अंदर, यहाँ पर मैं एल एस करता हूँ, ओके, यहाँ पर मुझे अभी कोई भी आउटपुट नहीं दिखा रहा है।
तो यहाँ से जितना भी है स्टार्टेड बाय यूज़र एडमिन, तो ये एडमिन कौन हो गया, जिस यूज़र से मैं यहाँ पर लॉग्ड इन हूँ। तो अगर आपने जब Jenkins को इंस्टॉल कर रहे थे और उस समय आपने मान लो कि Jenkins यूज़र बनाया था, इनिशियल यूज़र, तो यहाँ पर जो होगा स्टार्टेड बाय यूज़र Jenkins, तो ये हमेशा उस यूज़र का नाम लेगा जिस यूज़र से आप लॉग्ड इन हो। अभी हम आगे के वीडियोस में देखेंगे कि हम लोग कैसे करके Jenkins पे यूज़र्स को एक्सेस दे सकते हैं, तो वहाँ से हम लोग देखेंगे कि कैसे करके एक डिफरेंट यूज़र से मैं इस जॉब को चला सकता हूँ। तो अभी के लिए जो मैंने डिफ़ॉल्ट यूज़र है जिससे मैंने लॉग्ड इन हूँ एडमिन से, उससे ही दिखा रहा है कि स्टार्टेड बाय यूज़र एडमिन, ये फर्स्ट इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है। रनिंग एज सिस्टम, और उसके बाद उसने बिल्ड कहाँ की है यहाँ पर, उसके बाद जॉब का नाम दिखा रहा है, उसके बाद जो मैंने एग्जीक्यूशन कमांड दी थी, और उसके बाद मुझे बता रहा है कि ये जॉब मेरी सक्सेसफुल है या नहीं है। कुछ और चीज़ें देख लेते हैं, जैसे अभी मैं कॉन्फ़िगर में वापस आता हूँ, कुछ और जॉब्स चला कर देख लेते हैं। ये सिर्फ हम लोग एक देख रहे हैं कि हम लोग Jenkins Console को कैसे करके यूज़ कर सकते हैं उसके आउटपुट। तो यहाँ पर एको और यहाँ पर ओ एम आई, तो यहाँ पर अब मैंने तीन कमांड्स लिख दी हैं, तो एक बार ये अप्लाई एंड सेव कर देते हैं और उसके बाद इसको एग्जीक्यूट करवाते हैं बिल्ड नाउ से। तो यहाँ पर जॉब नंबर फोर भी सक्सेसफुल आ चुकी है मेरी, और यहाँ पर मैं देखूँ तो इसने स्टेप बाय स्टेप उसको एग्जीक्यूट भी कर दिया है मेरे लिए। अब हम देखते हैं कि अगर मान लो मेरी जॉब में कुछ गलती हो जाती है तो कैसे करके Jenkins जो है उसके आउटपुट कंसोल में वो मुझे दिखाता है, या फिर यहाँ पर कोई कलर चेंज होता है या नहीं होता। तो मैं कॉन्फ़िगर में वापस जा रहा हूँ और यहाँ पर मैं कोई एक ह्यूमन एरर कर देते हैं। तो यहाँ पर आ, यहाँ पर मैं देता हूँ सी टी हेलो वर्ल्ड। तो ये मुझे पता है कि ये जो है फोल्डर मेरे पास नहीं है क्रिएटेड, तो इसको सेव करते हैं और यहाँ पर बिल्ड नाउ पे फिर से क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आप देखो तो एक क्रॉस का साइन आ चुका है, तो इसके मैं आउटपुट कंसोल में जाके देख लेता हूँ। तो इसने एग्जीक्यूट किया पहले को, सेकंड को, थर्ड को, और उसके बाद इसने मुझे एरर मैसेज दे दिया है, और ये एरर मैसेज इसने मुझे सेम दिया है जो मुझे यहाँ पर मिलता है। चलो मैं आपको यहाँ पर भी दिखाता हूँ सी डी, और यहाँ पर अगर मैं हेलो वर्ल्ड ऐसे करके लिखूँ, मतलब कुछ भी हम लिखते हैं तो, तो यहाँ पर मुझे वही दिखा रहा है हेलो नो सच फाइल और डायरेक्टरी। तो यही मुझे दिखा रहा है नो सच फाइल और डायरेक्टरी। ओके, तो सेम चीज़ मुझे दिखा रहा है जो मुझे यहाँ पर जिन आ, मतलब कंसोल में दिखता है, मतलब लिनक्स सर्वर के अंदर जो मुझे एरर मैसेज मिलता है वही एरर मैसेज इसके बाद ये मुझे यहाँ पर दिखा रहा है। और उसके बाद ये मुझे ये भी बता रहा है कि एग्जीक्यूट शेल जो है उसने उसको फेल कर दिया है। ओके ओके, इस वीडियो में मैं आपको और चीज़ें बताता हूँ कि जैसे मान लो कि हम लोग यहाँ पर डैशबोर्ड में गए तो डैशबोर्ड के अंदर हमारे पास और भी ऑप्शंस है, जैसे मैनेज Jenkins का। तो मैनेज Jenkins के ऑप्शन के अंदर हमारे पास काफ़ी सारे सब ऑप्शंस है, जैसे configure system, global tool configuration, manage Jenkins, manage node, यहाँ पर बहुत सारे मेरे पास ऑप्शंस हैं। तो स्टेप बाय स्टेप जब हम आगे बढ़ेंगे इस सीरीज़ में तो हम देखेंगे कैसे कैसे इन सबको यूज़ करना है।
अभी के लिए जैसे अगर मान लो कि जब हम लोग Jenkins इंस्टॉल कर रहे थे तो हम लोगों ने देखा था कि वो प्लगइन को इंस्टॉल कर रहा था। अब मुझे कोई प्लगइन है वो मुझे इंस्टॉल करना है तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, तो उसके लिए मैं मैनेज प्लगइन में जा सकता हूँ। अब यहाँ पर मैनेज प्लगइन में जब मैं आता हूँ तो मुझे चार ऑप्शन मिलते हैं, updates, available, install and advance. तो इसको अभी आगे की सीरीज़ में हम लोग बहुत डिटेल में देखने वाले हैं कि ये सब चीज़ें क्या हैं। बट जब हम लोग Jenkins को इंस्टॉल कर रहे थे तो कुछ प्लगइन उसने बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल किए थे, तो वो सारे के सारे plugins आपको यहाँ मिलने वाले हैं। और अगर आपको देखना है कि आपके सर्वर में वो कहाँ पर हैं, तो सर्वर में आपकी जो लोकेशन है वो होती है सी डी वार लिब। मैं अगर पी डब्ल्यू डी करूँ तो मैं सी डी वार लिब Jenkins वाले फोल्डर के अंदर हूँ, और यहाँ पर अगर मैं सी डी plugins करता हूँ, यहाँ पर अगर मैं एल एस करता हूँ तो ये, ये रहे सारे plugins जो यहाँ पर आपके दिखा रहे हैं। ठीक है, तो अगर किसी भी प्लगइन को आपको अनइंस्टॉल करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। कुछ ऑप्शंस ग्रेड आउट है तो आप उनको नहीं कर सकते, बट यहाँ पर काफ़ी सारे जिनको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। और अगर आपको कोई भी इंस्टॉल करना है तो आप जो है यहाँ पर सर्च कर सकते हो, उसके बाद आप उसको इंस्टॉल कर सकते हो। लेट सपोज़ कि मैंने Maven लिखा और यहाँ पर मुझे आ रहा है Maven इंटीग्रेशन, अगर मुझे इसको इंस्टॉल करना है, मैंने इसको चेक किया, install without reset restart sorry, तो उसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा। और जितने भी मेरे पास अभी इंस्टॉल plugins हैं उसमें अगर कोई भी अपडेट आता है किसी भी प्लगइन में, मान लो किसी वर्जन में कोई अपडेट आ गया, कुछ आ गया, तो वो सारे अपडेट्स मुझे यहाँ पर दिखाएगा। एडवांस के अंदर अगर मान लो कि मेरे पास प्लगइन जो है जो मेरी लोकल मशीन पे है उसको मुझे Jenkins के अंदर लेकर आना है, तो मैं वो भी काम कर सकता हूँ with the help of this. यहाँ से मुझे ब्राउज़ करना है, अपलोड करना है वो प्लगइन, और वो यहाँ पर आ जाएगा। तो ये चीज़ें हम लोग सारी बाद में देखेंगे डिटेल में। तो अभी के लिए जस्ट मैं आपको एक basic लेवल पे एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो सारे ऑप्शंस हैं उनके हम कैसे करके काम करते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इससे आगे देखते हैं कि हम लोग एक शेल स्क्रिप्ट को कैसे करके एग्जीक्यूट कर सकते हैं। Thank you.